Hello everyone, Nidhi kitchen and home में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी पोहे की रेसिपी, जो कि हम सभी का बहुत ही फेवरेट होता है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताना ना भूलें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने लिया यहाँ पर ऑयल 1 से 2 टेबलस्पून। अब सबसे पहले हम इसमें मूंगफलियों को भून लेंगे। मूंगफली हमारी भुन गई तो इन्हें हम बाहर निकाल लेते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा। आप राई के दाने भी डाल सकते हैं। तो 1 टीस्पून हम इसमें डाल देंगे जीरा। साथ में ही डाल देंगे करी पत्ता, इससे इसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। तो इसे अच्छी तरह से हम तड़क जाने देंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे ग्रीन चिली। तो चिली आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने 2 से 3 ग्रीन चिली ले ली है। ये भी अच्छे से भुन गई है। तो अब हमने इसमें डाल दिया है 2 कटा हुआ प्याज। प्याज भी अच्छी तरह से भुन गया है हमारा। तो अब हमने इसमें डाल दिया है मटर और कच्चे आलू। मटर और आलू हमें दोनों साथ में ही भूनना है, जिससे कि जब हमारे आलू अच्छी तरह से रेड हो जाएं तब तक हमारे मटर भी भून जाएं। अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। इन सभी चीज़ों के अच्छी तरह से भून जाने के बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर। टमाटर बिल्कुल ऑप्शनल है, कहीं कहीं ये पसंद किया जाता है, कहीं कहीं नहीं, लेकिन अगर टमाटर डालकर बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनता है ये। अब यहाँ पर हमने लिया है पोहा, आधा केजी है ये। तो मैंने पहले से इसे धोकर अच्छी तरह से भिगो दिया था। अब हम इसमें डाल देंगे हमारी तली हुई भुनी हुई मूंगफलियाँ, नमक। स्वाद अनुसार नमक डालने के बाद हमने इसे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अगर आपको इसमें थोड़ा सा चीनी ऐड करना है तो आप कर सकते हैं। तो ये देखिए, हमने पोहे को बहुत ही अच्छी तरह से बनाकर तैयार कर लिया है। 5 से 6 मिनट तक हमने इसे अच्छी तरह से भून लिया है और हमने कर ली हमारे पोहे की प्लेटिंग। तो लीजिए, बनकर तैयार हमारा बहुत ही टेस्टी पोहा। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स और फैमिली में भी शेयर करें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.